सभी को नमस्कार। मैंने दो दिन पहले अभिनवगुप्त की कविता कविता में दर्शन और शैव दर्शन इस शीर्षक से एक श्रृंखला इस चैनल पर आरंभ की। मेरे लिए यह अत्यंत हर्षदायक बात है कि शैव दर्शन के हमारे समय के मूर्धन्य आचार्य प्रोफेसर नवजीवन रस्तोगी ने स्वतः मेरे इस उपक्रम का संज्ञान लेकर मुझे आशीर्वाद प्रदान किया और शैव दर्शन के एक और सुधी अध्येता सर्वेश त्रिपाठी ने अपनी सकारात्मक प्रतिक्रिया और सुझाव इस आयोजन को लेकर दिए। ऐसे सुधीजनों के द्वारा प्रोत्साहित होकर के मैं यह साहस कर रहा हूँ कि मैं इस उपक्रम को आगे बढ़ाऊं और अभिनवगुप्त की कविता कविता में दर्शन और शैव दर्शन इस श्रृंखला की दूसरी कड़ी में मैं एक और पद्य जो अभिनवगुप्त का है उस पर बात करूँगा। भावव्रात हठात जनस्य हृदयान, भावव्रात हठात जनस्य हृदयान्याक्रम्य यन्नर्तयन् भंगीभिर्विविधाभिरात्महृदयं प्रच्छाद्य संक्रीडसे। सत्त्वमा सत्त्वामाह जडं ततः सहृदयं मन्यत्व दुःशिक्षितो मन्ये मुष्य जड़ात्मता स्तुतिपदं त्वत्साम्य संभावनात्। यह अभिनवगुप्त का पद्य है। अभिनवगुप्त की अपनी शैली है, कहीं तो बहुत पारदर्शी वे हो जाते हैं, कहीं बहुत ऊंचाइयों पर चले जाते हैं, कहीं अटपटी वाणी उनकी हो जाती है और कुछ संतों की सदुक्कड़ी वाणी में भी रचना करने लगते हैं। यह बहुत आसान पद्य नहीं है और दो स्थानों पर स्वयं अभिनवगुप्त ने इसको यथा ममैव कहकर उद्धृत किया है। इससे भी यह पद्य उनकी दृष्टि में कितना महत्व रखता है यह समझा जा सकता है। ध्वन्यालोक लोचन में, प्रथम उद्योत में ध्वन्यालोक लोचन के उन्होंने उद्धृत किया इसको। ध्वनिकाव्य में अप्रस्तुत प्रशंसा अलंकार कहाँ ध्वनि बन जाता है या कहाँ अप्रस्तुत अप्रस्तुत प्रशंसा ही प्रधान रूप से व्यंग्य हो जाती है, गम्यमान हो जाती है, ध्वनित हो जाती है। इसको बताते हुए आनंदवर्धन जो बात कह रहे हैं, ध्वनि काव्य की विशेषताएँ बताते हुए, ध्वनि काव्य और गुणीभूत व्यंग्य का संबंध बताते हुए, उसकी पुष्टि में आचार्य अभिनवगुप्त एक तो अपने गुरु भट्टेंदुराज का पद्य, सुंदर पद्य उद्धृत करते हैं। उसके बाद फिर जैसा उनका स्वभाव है कि अपने गुरुजन का सुंदर पद्य उद्धृत करने के बाद यथा ममई वह लिख करके वे अपना एक पद्य भी उद्धृत कर देते हैं। तो यहाँ उन्होंने यथा ममई यह कहकर अपना एक पद्य उद्धृत किया, लेकिन इसकी व्याख्या स्वयं की। इससे इस पद्य की गुरुता का बोध उनको है। लोचन में अपने ही पद्य को उद्धृत करके उस पर व्याख्या भी करते हैं। प्राय अन्यत्र उन्होंने अपने पद्यों की इस तरह व्याख्या नहीं की है। पहले तो सामान्य अर्थ जो आपाततः समझ में आता है उसको हम समझ लेते हैं, क्योंकि भाषा तो सरल है, अभिधेयार्थ समझने में कठिनाई नहीं है। भावव्रात यह संबोधन है। हे भावव्रात, व्रात समूह को कहते हैं। हे भाव समूह, मुझे पढ़ते हुए ऐसा लगा कि व्रत से व्रात बना है, यद्यपि समूह और संघ के अर्थ में आता है, और व्रत से व्रात और व्रात्य शब्द भी उसी से बना है। तो व्रात्य शब्द तो एक विशेष विप्रों का समुदाय है। सावित्री पतितो विप्रः व्रात्य इत्युच्यते बुधैः, ऐसा धर्मशास्त्रकारों ने लक्षण किया। जो सावित्री पतित विप्र है उसको व्रात्य कहा गया। यह एक परंपरा है। जो बहिष्कृत हो गए थे विप्र, वेद मार्ग से, कर्मकांड पथ से, याज्ञिक पद्धतियों से बहिष्कृत स्वयं हो गए या कर दिए गए, उनको व्रात्य कहा गया, उनकी निंदा की गई। एक दूसरी परंपरा जो बड़ी महनीय प्राचीन परंपरा है, वो व्रात्य की महिमा का उद्घोष करती है, कंठतः उच्च उद्घोष करती है। अथर्ववेद में पूरा व्रात्य सूक्त है। स महान अभवत, स ललाम अभवत, स प्रतीचीम दिशम अनुचलत अनुव्यचलत। और वह प्रतीची दिशा में चला, फिर वह उदक चला, फिर वह दक्षिण चला, फिर ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, इतिहास, पुराण, आख्यान सब उसके पीछे पीछे चलते गए। महान व्रात्य की महिमा का प्रतिपादन अत्यंत गौरवशाली रूप में अथर्ववेद करता है। उसकी चर्चा मैं अन्यत्र करता रहा हूं, परंतु व्रात शब्द का प्रयोग यहाँ देखकर मुझे उसका स्मरण आ गया। इसके पहले जो प्रसंग है उसके अनुसार यहाँ पर व्रात्य से संबंध आपाततः नहीं है, पर कुछ ध्वनि प्रतीत होती है। अभिनवगुप्त व्रात शब्द का प्रयोग कर रहे हैं और अनेकत्र करते हैं।
शायद ये बताना चाहते हैं कि एक समानांतर परंपरा हमारी भी है। वेद विरोधी हम नहीं, याज्ञिक कर्मकांड विरोधी भी हम नहीं, लेकिन हमारा प्रस्थान है और हम भी उस प्रस्थान के व्रात्य हैं, उसमें हम अपनी महिमा में प्रतिष्ठित हैं। ऐसी ध्वनि, क्योंकि ध्वनि का प्रसंग ही चल रहा है तो मान सकते हैं मेरा ऐसा प्रस्ताव है और गलत भी माना जा सकता है। हे भावव्रात, यह संबोधन हुआ। हठात जनस्य हृदयानि आक्रम्य, हठपूर्वक लोगों के हृदय पर, लोगों के हृदय को आक्रांत करके, उनको दबोच करके, उन पर काबू करके, यद नर्तयन, यद तानि नर्तयन, भंगी भी विविधा भी, उन हृदयों को विविध भंगियों से नचाते हुए, आत्महृदय प्रच्छाद्य संक्रीड से, अपने मर्म को छिपा करके उनसे खेल करते रहते हो। आत्महृदय को, हृदय शब्द का प्रयोग है, बहुत मार्मिक प्रयोग किया है, और आत्म शब्द का प्रयोग भी है। आत्मस्वरूप को गोपन कर करके तो क्या कहना चाहते हैं? स्वात्मक क्रीड़ा प्रच्छादन परो महेश्वर, यह शैव दर्शन में अन्यत्र कहा गया है। शिव ही अपने स्वरूप को तिरोहित करके जगत में लीला करते रहते हैं, भावव्रात के लिए कहा है। और भाव शब्द का प्रयोग बहुत गंभीर शब्द है, और भाव स्वरूप है शिव, यह भी अन्यत्र वर्णन मिलता है। ऐसे भावव्रात को संबोधित करते हुए कहते हैं कि सामान्य लोगों के चित्त पर आक्रमण करके उनको नचाते हो विविध भंगियों के द्वारा, अपने स्वरूप को छिपा करके लीला करते हो। सत्वमाह जड़म तथा सरदयम मन्यत्व दुष्शिक्षितो, वह तुमको जड़ कहता है। शिव जो इस जगत में समाये हुए हैं, प्रकृति में, उद्यान, चंद्रिका, वसंत, उपवन, अरण्य, नदी, नाले, नगर, सड़कें, विहार, आराम, इन सब में कण कण में जो रमे हुए हैं, इन सबको यह, ये जो लोग हैं, जन जिनको कहा है, वो जड़ कहते हैं। ये लोग कैसे हैं कि सरदय मन्यत तो दुष्शिक्षित हो, अपने सरदय के गुमान के कारण दुष्शिक्षित ये हैं। पंडितम पंडितम मन्य जिस तरह से होता है, सरदय मन्य मुहावरा सुंदर बनाया है अभिनवगुप्त ने, दुष्शिक्षित भी मुहावरा अच्छा बनाया है। ये पढ़े लिखे अनपढ़ होते हैं ऐसे लोग, और पढ़े लिखे अनपढ़ों से संसार इस समय भरा हुआ है। यह आज के समय पर भी कटाक्ष एक तरह से पद्य करता है, क्योंकि वह अपने आप को बड़ा सरदय सरदय मानते हैं, सरदय मन्यत्व में दुष्शिक्षित वे हैं। ऐसे लोग जो है सारे निसर्ग को जिसमें कि भाव समाये हुए हैं, उसको जड़ कहता है। यही तो हमारे समय की बड़ी त्रासदी है कि जिस सारी प्रकृति में शिव समाये हुए उसको जड़ कह करके हम उसका दोहन करते हैं, और सभ्यता विनाश के कगार पर उसके कारण पहुंचती है, पहुंच रही है।
तो वह तुमको, वह मनुष्य, वे लोग तुमको जड़ मानते हैं अपनी सहृदयता के गुमान में भर करके अनपढ़ दुशिक्षित वे लोग। शिक्षा ही उनको ऐसी मिली है कि वह शिक्षा काम की नहीं है। वह शिक्षा निरक्षर लोगों से भी बदतर उनकी हालत उसमें है। मन्ये अमुष्य जड़ात्मता स्तुतिपदम त्वत्साम्य संभावना। चौथी पंक्ति में ही थोड़ी, थोड़ा पेंच भी है। कहते हैं कि इसकी यह जो जड़ात्मकता है इस मनुष्य समाज की, जन की, चाहते हुए एक वचनम से कई मनुष्य लोगों के लिए, संसार के जो अरबों करबों लोग हैं उन सब के लिए जन कहा है। तो इस जन की या इस सारे मनुष्य समाज की यह जो जड़ात्मकता है, यह स्तुति पदम मन्ये, इसको मैं स्तुति के योग्य ही मानता हूँ, क्योंकि त्वत्साम्य संभावना, तुम्हारे साथ साम्य की संभावना इसमें बनती है। वह तुमको जड़ कहता है लेकिन स्वयं जड़ है, इसलिए संभावना साम्य की बन गई कि जो लोग जड़ हैं वह वस्तुतः जो चेतन है उसको जड़ कह रहे हैं। तो यहाँ भी जड़ हुआ और यहाँ भी जड़ हुआ, यह एक आपाततः साम्य संभावना हुई, इस अर्थ में कह रहे हैं। या तुम्हारे साथ साम्य की संभावना उनकी है, वस्तुतः तो वे पशु हैं, वे भी पशुपति हो सकते हैं, क्योंकि पशुपति ही पशुभाव को प्राप्त होकर के क्रीड़ा करते हैं संसार में, तो पशुभाव को प्राप्त होकर के पुनः पशुपति वे हो जाते हैं। और पशुभाव को जब प्राप्त रहते हैं तो जड़वत आचरण करते हैं, जड़ात्मकता उनकी बुद्धि में आ जाती है, सदैव मन्यत्व दुष्शिक्षित प्रतीत होते हैं। तो यह यह भी एक अंतर्निहित आशय हो सकता है कि कभी वे पशुपति पुनः अपने शिवत्व को प्राप्त करेंगे, तो यह संभावना है। इसलिए उनकी यह जो जड़ात्मकता इस समय है, यह भी स्तुति के पद है। कभी वे अपनी इस जड़ता को छोड़ेंगे, यह एक अन्य अर्थ होता है, हो सकता है, ऐसा मैं समझता हूँ। अब आचार्य अभिनवगुप्त क्या कहते हैं स्वयं इस पर, यह यहाँ पर हम पढ़ते हैं लोचन में जो उनकी टिप्पणी है। कश्चन महापुरुषो वीतरागोपि सरागवत इति न्यायेन गाढ़ विवेकालोक तिरस्कृत तिमिर प्रतानोपि लोक मध्य स्वात्मानं प्रच्छादयन् लोकं च वाचालयन् आत्मन्यप्रतिभासमेव अंगीकुर्वंस्तेनैव लोकेन मूर्खोऽयमिति यदवज्ञायते तदा तदीयं लोकोत्तरं चरितं प्रस्तुतं व्यंग्यतया प्राधान्येन प्रकाश्यते। इस तरह से उस किसी महापुरुष के लोकोत्तर चरित्र को यह पद्य प्रकाशित करता है, इसलिए अप्रस्तुत प्रशंसा अलंकार की प्रधानता इसमें है। कोई महापुरुष है, परमहंस है, सिद्ध है, शिवत्व भूमि में आरूढ़ है, वीतराग है, लेकिन वह सरागवत आचरण कर रहा है और अपने विवेक के आलोक से तिमिर प्रदान को उसने तिरस्कृत कर दिया है, लेकिन अपने आप को प्रच्छादित कर रखा है। लोक व्यवहार में वह सामान्य जनों के बीच में बच्चों की तरह उनसे खेलते हुए सामान्य लोगों के बीच में व्यवहार कर रहा है। उन लोकम च वाचाल्यन और उनसे बुलवा रहा है, कहलवा रहा है, बात करते हुए उन्हीं से ज़्यादा कहलवा रहा है, उनको उपदेश नहीं दे रहा है। आत्मनि अप्रतिभासमेव अंगीकुर्वन्, स्वयं में तो अप्रतिभास को अंगीकार करता है कि ये मेरे में इनका प्रतिबिंब नहीं है, ऐसा शायद आशय आशय है। तो लोग उसको समझते हैं कि ये तो मूर्ख है, जड़ है। तो यह वास्तव में उसकी लोकोत्तरता है, इस लोकोत्तर को यह पद्य प्रकाशित करता है, इसलिए अप्रस्तुत प्रशंसा अलंकार की प्रधानता यहाँ पर है। यह एक आशय बताते हैं। दूसरा आशय अभिनवगुप्त बताते हैं कि जड़ोयमिति ही उद्यानेन्दु दयादिर्भावो लोकेन अवज्ञायते। उद्यान, इंदु, चंद्रिका, चांदनी रात, चंद्रमा आदि इनको लोग जड़ पदार्थ कहते हैं। तो प्रत्युत कस्यचित विरहिणा औत्सुक्य चिंता दुई मानस सताम अन्यस्य परवश द्यूयमानसताम अन्यस्य परहर्ष परवर्षताम करोति इति हठादेव लोकम यथेच्छम विकार कारणाभिर्नर्तयति। आशा इसमें एक जो स्पष्ट है वह यह है कि जिन पदार्थों को जड़ समझता है लोग, साधारण लोग, संसार के सब लोग, उद्यान चंद्रिका आदि जिनको कि काव्यशास्त्र में उद्दीपन विभाव कहा गया है, वो जड़ कहकर के उनकी अवज्ञा लोक करता है, उनकी वे विरहियों के भीतर औत्सुक्य चिंता की भावनाएँ जगाते हैं। जो सुखी व्यक्ति है उसको और भी हर्षित करते हैं और वे लोगों को नचाते हैं। तो ये संसार की माया एक तरह से है, यह नचा रही है। हम समझते हैं कि यह जड़ है, तो यह जड़ नहीं है। इसको यदि वेदांत की शब्दावली में माया भी कहें, और भावभ्रात अभिनवगुप्त ने कह दिया है इसको, ये सारे भावभ्रात हैं जिनको उद्दीपन विभाव कहते हैं, तो ये जड़ नहीं है। अभिनवगुप्त का तो सिद्धांत यही है कि यह सब चैतन्यमय है और विभाव अनुभाव संचारी भाव यह भी सारे मानस में है, चित्त ही है, चित्त ही नाट्य है, यह उनका दर्शन है। तो ये जो भीतर है वही बाहर भी है, भीतर भी वही चैतन्य है, बाहर भी वही चैतन्य है, और यह सब शिव चैतन्य का विलास है, पीड़ा है। तो यही जो जड़ बुद्धि हैं, जो अपने स्वरूप को नहीं समझते हैं, उनके सामने आत्मस्वरूप प्रच्छादित करके और भावव्रात उनको नचा रहे हैं, ऐसा आशय यहाँ। और भावव्रात से दूसरा आशय यहाँ उद्दीपन विभाव के रूप में जिन उद्यान चंद्रिका आदि भावों का वर्णन किया गया है उनसे लिया जाता है। प्रस्तुत प्रशंसा अलंकार में व्यंग्यार्थ में तो परमहंस वीतराग किसी योगी का वर्णन है, यह आशय लिया जा सकता है, ऐसा अभिनवगुप्त कहते हैं। आगे।
और भी व्याख्या करते हैं, लंबी व्याख्या है लोचन में अभिनवगुप्त की। न च तस्य हृदयं केनापि ज्ञायते कीदृगायमिति। प्रत्युत महागंभीरो अति विदग्ध सुष्ठु गर्वहीनो अतिशयन क्रीड़ा चतुरः स यदि लोकेन जड़ इति। तदेव कारणात् प्रत्युत वैदग्ध्य संभावना निमित्त संभावना निमित्तात् संभावितः। उसके हृदय को कोई नहीं जानता कि कैसा वह भीतर से उसका आत्मस्वरूप क्या है। वास्तव में तो वो महागंभीर अति विदग्ध है, गर्वहीन है, अतिशय क्रीड़ा चतुर है। लोग उसको, संसार उसको जड़ समझता है और वैदग्ध्य संभावना निमित्त के कारण जड़ उसको, जड़ के रूप में उसकी संभावना करता है। तो आत्मा को जाड्य न संभाव्य, आत्मा को जड़ समझ लेता है। इस दृष्टि से लोकस्य जड़ोसी तिथि जड़ोसीति यद उच्यते, लोक तुम्हें जो जड़ तुम हो ऐसा कहते हैं, तदा जाड्यम एवं विधस्य भावभ्रातस्य अविदग्धस्य प्रसिद्धमिति सा प्रत्युत स्तुतिरिति। कि जो जाड्य इस भाव भावभ्रात को कह दिया गया है वह इसकी वास्तव में स्तुति है, निंदा नहीं है। तो व्याज स्तुति और व्याज निंदा, व्याज स्तुति व्याज निंदा में परिवर्तित हो जाती है, व्याज निंदा व्याज स्तुति में परिवर्तित हो जाती है। तो यहाँ भी यदि वो जड़ कह रहे हैं तो यह व्याज निंदा जो है व्याज स्तुति बन जाती है, ऐसा भी आशय कदाचित यहाँ। वास्तव में यह तो स्तुति है, यह जो तुम्हें जड़ कह दिया गया, लेकिन जो लोग तुम्हें जड़ कह रहे हैं वे जड़ादपि पापिया नयम लोका इति ध्वन्यते। ये संसार के जो लोग मनुष्य हैं ये जड़ से भी अधिक बड़े पापी हैं, ऐसा ध्वनित अर्थ होता है। यह थोड़ा सा अंतिम जो एक ही वा, दो ही वाक्य हैं, पहला वाक्य बहुत लंबा है और दूसरा छोटा सा वाक्य है, लेकिन इसके पाठ पर भी मुझे संदेह है। रेवा प्रसाद द्विवेदी जी का जो अद्यतन संस्करण है ध्वन्यालोक लोचन सहित, उसमें भी मैंने पाठ मिलाया और इसमें मुझे ध्वन्यालोक लोचन का समीक्षित पाठयुक्त कोई अच्छा संपादन कदाचित नहीं हुआ है, इसलिए इसमें थोड़ा सा अस्पष्टता लगती है। अनुवाद करने के प्रयास मैंने किया और आशा इसमें यही प्रतीत होता है, परमहंस बन गए महापुरुष की जो सच्चाई उसे जड़बुद्धि जड़बुद्धि मानने वाले जो लोग हैं, जो उसको जड़बुद्धि मान रहे हैं, वे नहीं जानते। वह महापुरुष भी उन लोगों के साथ खेल करता रहता है। जो लोग उसे जड़ समझते हैं वास्तव में तो जड़ वे ही हैं। संस्कृत टीका भी हमने जो इसकी की थी, अभिनवगुप्त काव्य संग्रह जो छपा हुआ है उसमें संस्कृत टीका सहित अभिनवगुप्त के पद्य प्रकाशित हैं। तो मेरी टीका का अंश है, अस्मिन् जगति एतादृशा पुरोभागिनो भवन्ति ये जड़ पदार्थेभ्यो भी जड़तरा इत्यत्र व्यंग्यम। ऐसे भी मूर्ख लोग इस संसार में होते हैं जो जड़ पदार्थ जिनको वे कह रहे हैं उनसे भी गए बीते हुआ करते हैं। जगति न कोपि पदार्थो जड़ः सर्वत्र शिवस्य प्रतिबिंबितत्वात् चैतन्य माहितमिति राद्धांतोप्यत्र प्रकाश्यते। यह तो स्पष्ट ही है, संसार में कुछ भी जड़ नहीं है। यही अंतर हो जाता है शंकर वेदांत से।
शिवाद्वैत का वहाँ आरोप है और जगत जो है विवर्त है। और मिथ्या व्यावहारिक सत्य और पारमार्थिक सत्य, प्रातिभाषिक सत्ता, तीन अलग अलग सत्ताएँ मानना पड़ती हैं। और ब्रह्म अलग है, जगत अलग हो जाता है, कुछ इस प्रकार का करना पड़ता है, आरोप करना पड़ता है। इस आरोप की आवश्यकता नहीं है। उपनिषद भी यही कह रहे हैं, तत्सृष्ट्वा तदेव अनुप्राविशत। <clears throat> परम तत्व इसके कण कण में समा गया है, अपने इस, इस जगत की रचना करके इसमें वह समा गया है। उसी ने इस जगत की रचना की है और इसके कण कण में वह समवेत है। समवेत है तो फिर अलग नहीं किया जा सकता है, तो इतना कोई आरोप होगा ना, विवर्त होगा, तब कोई पदार्थ जड़ ही नहीं है। तो सर्वत्र शिव, शिव ही दर्पण है, शिव में ही प्रतिबिंबित है, उससे अलग नहीं होता है प्रतिबिंब दर्पण से, जैसा कहते हैं। तो सर्वत्र चैतन्य अनुस्यूत है, यह सिद्धांत भी इसमें प्रकाशित होता है, ऐसा मान सकते हैं, जैसा मैं अपनी अल्प बुद्धि से समझ पाता हूँ। और त्रिकदर्शनम मेरे लिए थोड़ी सहायक पुस्तक है आचार्य रामचंद्र द्विवेदी की। आचार्य के सी पांडे के दो सुयोग्य शिष्य हुए, उनमें रामचंद्र द्विवेदी भी एक थे और आचार्य नवजीवन रस्तोगी तो हैं ही हैं। हमारे लिए प्रेरणा और पथ के प्रदर्शक वे हैं। उनका त्रिक दर्शनम है, उसमें यह जो कहा गया है, इस पद्य को उद्धृत करते हुए नहीं कहा गया है। जड़ क्या है, चेतन क्या है, शैव दर्शन में इस पर विचार करते हुए कहा गया है। तो ये मैंने लिखा, कथम न घटपटादय चेतना चेतनत्वेन आभासन्ते इति प्रतिप्रश्ने। परमार्थतः चेतना अपि भावा अचेन अचेतनतया शिवेच्छया स्फुरन्तीति समाधानम। प्रश्न उठाते हैं ग्रंथकार त्रिक दर्शन में कि घटपट आदि में यदि शिव समाये हुए हैं तो उनको चेतन के रूप में हमको झलकना चाहिए, हमसे बात करते हुए दिखाई दें, तो नहीं दिखाई देंगे, और जो परमहंस है उसको दिखाई देंगे। ऐसे लोग हैं। कभी-कभी अनुभव की उस दशा में हम पहुँच सकते हैं तो हमको पेड़ बात करता हुआ लग सकता है, नदी बात करती हुई लग सकती है, उसमें शिव हमको हँसते भी हँसते हुए लग सकते हैं, लेकिन सामान्य लोगों को नहीं लगेंगे। तो घटपट आदि जो है वो चेतन के रूप में हमको क्यों नहीं आभासित होते? यह प्रश्न यदि किया जाए तो परमार्थतः चेतना अपि भाव अचेतनतया शिवेच्छया स्फुरन्तीति समाधानम। वो समाधान ये करते हैं कि अचेतन भाव भी शिव की इच्छा के कारण जड़ रूप में स्फुरित हो चेतन होते हुए भी भाव जड़ रूप में स्फुरित होते हैं, अचेतन के रूप में स्फुरित होते हैं। शिव क्रीड़ा कर रहे हैं तो वह अपने आप को तिरोहित कर लेते हैं उसमें और जड़ के रूप में प्रकट होते हैं। तथा ही लोके जड़त्वेन परिचायितानि पक्ष पुष्प पक्षी पुष्पाणि विज्ञान पारवता वैज्ञानिकेन विदुषा चेतनानीति वैज्ञानिकोपकरणोपस्कृत्या कर्णोपस्कृतया सूक्ष्म दशा दृश्यन्ते एव। संसार में जिनको हम जड़ मानते हैं, वृक्ष होना चाहिए यहाँ, पेड़ और फूल आदि, वह वैज्ञानिकों के द्वारा अनुसंधान करके और प्रयोगशाला में प्रयोग करके इनके भीतर चेतना है, ये समझते हैं, इनमें जीव होता है, इनको दर्द होता है, पीड़ा होती है, यहाँ तक कि स्मृति भी इनको होती है। पेड़ पौधों को ये संगीत समझते हैं, यह सब बताते हैं वैज्ञानिक स्वयं हमको सिद्ध करके। वैज्ञानिक जिस तरह से बताते हैं वह एक अलग दिशा है। वैज्ञानिक तो परमहंस योगी नहीं है, वह तो उपकरणों की सहायता से देखता है। परमहंस योगी जो है अपनी पराचेतना या शिव चेतना से देखता है। दोनों में अंतर यह है, लेकिन निष्कर्ष दोनों के समान हो जाते हैं, अनुभव समान हो जाता है। जो जगदीश चंद्र बोस कह रहे हैं और जो अभिनवगुप्त की चेतना तक पहुँच करके साक्षात्कार कर रहे हैं दोनों में। तो जड़ादि द्रव्यो परस्परम परिवर्तनम चेतना चेतन विभागम खंडयति। इसलिए ग्रंथकार यहाँ पर जड़ादि द्रव्य में परस्पर परिवर्तन और चेतना चेतन विभाग का खंडन करते हैं कि यह चेतन है या अचेतन है, इस तरह का कोई विभाजन संसार में नहीं बन सकता। पुनश्च यो विषय विषय विभाग चेतना चेतन भेदो वा शांकर राष्ट्रीयते सद्वैतमेव पुष्णाति। जो विषय विषय विभाग और चेतन अचेतन का भेद शांकर आदि <clears throat> शंकराचार्य आदि भाष्यकारों ने या शांकर अद्वैत में विवेचित किया जा रहा है, उसका आश्रय लिया जा रहा है, वह द्वैत को ही अंततः पुष्ट करता है, उसमें पूर्ण अद्वैत नहीं होता। यद्यपि अद्वैत उसको कहा जाता है, लेकिन आप विषय ऋषि के भेद से ही बात करते हैं और वह भेद बना रहता है। सत्य विभेदावगमे नाथ तवाहम न मामकी नस्तम सामुद्रो ही तरंगा नहीं कचन क्वचन तरंग सामुद्रो भवती। उन्होंने तो खुद कह दिया, भेद निकल गया है, लेकिन हे नाथ, मैं तो आपका हो गया, आप मेरे नहीं हुए, क्योंकि तरंग समुद्र में मिल सकता है, समुद्र तरंग नहीं बन सकता है। यहाँ तो बूंद में समुद्र समुद्र में बूंद समाई हुई है, अणु में अनंत और अनंत में अणु समाया हुआ है, यह भेद नहीं कर सकते, यह उस चेतना के स्तर पर यही अनुभव होगा। इसलिए यह गोपीनाथ कविराज भी यही कहते हैं कि शांकर अद्वैत पूर्ण अद्वैत तक नहीं ले जाता, शिवाद्वैत उससे आगे जाकर के पूर्ण अद्वैत तक ले जाता है, क्योंकि यह भेद का परिपूर्ण निराश यहाँ करता है। वे बहुत प्रमाण प्रतिपन्न ढंग से विचार करते हैं, उन पर कभी बाद में विचार संभव होगा तो करेंगे। लेकिन द्विवेदी जी भी कह रहे हैं, और यह मुझे बार बार ऐसा लगा कि यह हमारे जैसे लोगों के लिए, हम गरीबों के लिए शैव दर्शन में ही थोड़ा, थोड़े, थोड़ा अवकाश मिलता है, गुंजाइश बनी हुई है, जहाँ पर कि इस तरह की कोई शर्तें नहीं हैं। समित पाणी श्रोत्रियम ब्रह्मनिष्ठम, ये सारे समित पाणी लेकर के जाओगे गुरु के पास, उसके उपदेश सुनोगे तभी ये होगा, श्रवण मनन निधिध्यासन आदि स्टेप्स करोगे, ये सारा है। स्त्रियों की मुक्ति नहीं होगी क्योंकि वो तो समित पाणी होकर के उस तरह से नहीं जाएँगी, ये सब कहा जा रहा है। तो इस तरह की शर्तों पर यदि हमारे लिए मुक्ति की बात आप करेंगे तो हम नहीं आपके साथ आएँगे। और एक दर्शन है जो अखंड चेतना, वास्तव में अखंड चेतना है, जो विज्ञान भी बता रहा है, उसकी बात करता है, और जो इस कारण कविता कला को भी जगह देता है, नहीं तो वहाँ माया हो जाएगी। वहाँ तो सारी कविताएँ कलाएँ जो विषय रूप जगत है उसका ही अंग होंगी। यहाँ तो हर कला में, संगीत में, नृत्य में शिव ही विलसित होते हैं। इसलिए यहाँ जो सौंदर्य शास्त्र है उसमें और जो शैवी साधना है उसमें कोई अंतर नहीं है, यह भी शिव साधना ही है। तो यह जो कहा गया कि तम प्रकाशवत विरुद्ध स्वभाव विषय विषयिणो, ऐसा उन्होंने ब्रह्मसूत्र शांकर भाष्य के प्रथम सूत्र के भाष्य में कहा ही है। उस पर द्विवेदी जी प्रश्न उठाते हैं कि यदि तम प्रकाशवत विरुद्ध विरुद्ध स्वभाव होना चाहिए यहाँ, यदि तम प्रकाशवत विरुद्ध स्वभाव विषय स्वभावो विषय विषयिणौ तर्हि तौ समन्वयं कथम उपयातः। यदि वे तम प्रकाशवत विरुद्ध हैं तो कैसे समन्वय होगा? विरोध का तो दुष्परिहार होगा, क्योंकि अध्यारोप आप कर रहे हैं, समवाय नहीं है। ऐसा वो त्रिक दर्शनम इस ग्रंथ में कहते हैं। यह थोड़ा जटिल विषय है, कभी आगे मैंने इस पर जो संस्कृत में टीका लिखी है उसमें उत्पल देव अजड़ प्रमात्रता सिद्धि को उद्धृत किया है। उत्पल देवस्तु अजड़ प्रमात्रता सिद्धो इदम सत इदम चासत अयम पदार्थो जड़ा अयम च अजड़ इति भेदम निराकुर्वन् नाह। संसार में यह जड़ है और यह चेतन है, ऐसे भेद को निराकृत करते हुए आचार्य आचार्य अभिनवगुप्त के परम गुरु उत्पल देव कहते हैं। आचार्य अभिनवगुप्त के गुरु थे लक्ष्मण गुप्त, लक्ष्मण गुप्त के गुरु थे उत्पल देव, महान दार्शनिक हैं। विश्व आज मानता है कि उत्पल देव विश्व के महान दार्शनिकों में से एक हैं। राफेल तोरेला की पुस्तक छपी हुई है, उसमें स्थापना ही यही की गई है। तो यह अजड़ प्रमातृता सिद्धि में उत्पल देव कहते हैं, यथा सदसताम नैव विशेषोस्ति निजात्मनि, सत और असत का भेद नहीं है अंत, अंतरात्मा के भीतर। जड़ा जड़ानामप्येवं नास्त्यसौ इति निश्चय। जड़ और अजड़ में भी इस तरह का विशेष या भेद नहीं है, यह समझ लेना चाहिए। उत्पल देव ने भी, उत्पल देव ने ही अन्यत्र यह कहा है, सर्वभावमय भाव मंडलम विश्व शक्तिमय शक्ति बर्हिषि जुह्वतो मम समोस्ति को परो विश्वमेधमय यज्ञ यज्ञ याजिनः। सर्वभावमय भाव मंडल को विश्व शक्तिमय शक्ति बर्हिष में आहूत करता हुआ, विश्व शक्तिमय वेदी के भीतर सर्वभावमय भाव मंडल की आहुति देता हुआ, जो मैं हूँ मेरे समान कौन दूसरा है जो इस विश्व मेध में, इस समस्त विश्व की आहुति जिसमें दी जा रही है, उस यज्ञ को जो कर रहा है, समस्त का विसर्जन समस्त में कर रहा है, ऐसा उत्पल देव कहते हैं। यह व्याख्या ध्वन्यालोक प्रथम उद्योत में जो अभिनवगुप्त ने उद्धरण अपने ही पद्य का दिया है, तदनुसार यथाशक्ति की गई। तंत्रालोक प्रथम आह्निक में 332वें पद्य पर भी यही पद्य उद्धृत आचार्य अभिनवगुप्त ने किया है। वहाँ उन्होंने टीका नहीं की है, जहाँ तक मैं समझता हूँ जयरथ की विमर्शिनी उस पर उस पर है, बहुत विस्तृत है। वह भी विमर्शनी भी थोड़ी सी जटिल है और उसको मैं किंचित पढ़ करके इस प्रसंग को समाप्त करूँगा। यह पद्य ही बड़ा गंभीर है और अभिनवगुप्त कितने सरल सरल कविता लिख सकते हैं और दार्शनिक अनुसंधान पुरस्सर भी कविता लिख सकते हैं। और कविता तो है ही है, क्योंकि ध्वनि काव्य के उदाहरण में वहाँ दे रहे हैं। प्रस्तुत प्रशंसा अलंकार है, व्याजस्तुति, व्याज निंदा, विभावना, विशेषोक्ति, कई अलंकार उसमें पिरोए हुए हैं। वैसे अस्फुट रूप में तो अलंकार अन्य भी है, बिना कार्य के कारण हो रहा है, कार्य होते हुए भी कारण होते हुए भी कार्य नहीं हो रहा है इत्यादि, और ब्याज निंदा से ब्याज स्तुति हो रही है, यह सब अनेक अलंकार उसमें हैं और बड़ी मार्मिक बात कही गई है। तो कविता तो है, ऐसा नहीं है कि कविता न हो, लेकिन जो दार्शनिक सत्य उस कविता में पिरो दिया गया है सहज रूप में, कोई किसी तरह आरोप करके नहीं लाया गया है, विषय पर विषय का आरोप जैसे वहाँ हो जाए विषय होता है या विषय पर विषय का आरोप होता है, वैसा करके नहीं लाया गया है। वह एक साथ फॉर्म और कंटेंट दोनों एक साथ आते हैं। गोशृंग न्याय से जो कुंतक ने कहा है कि गाय के दोनों सींग एक साथ उगते हैं, तो विचार पहले आया और उसकी कला उसके साथ बाद में आई, ऐसा नहीं, दोनों एक साथ संवेत होकर के आ रहे हैं। तो भाव स्वभावे अवस्थिति ही।
शक्तिश्च नाम भावस्य स्वम रूपम मातृकल्पितम। भाव जो है स्वभाव में अवस्थिति है, जयरथ कहते हैं 330 पर। और शक्तिश्च नाम भावस्य स्वम रूपम, ये जो भाव है वह शक्ति रूप है और वह देवी स्वरूप भी है, वह शक्ति का रूप है, ऐसा वे कहते हैं। तो भाव का एक अलग आशय पूरे यहाँ पर इस प्रसंग में चला आ रहा है। उस पर एक पद्य उद्धृत करते हैं जयरथ। अब यह जो शैव शास्त्र के अध्येता हैं वो बता सकते हैं, मुझे लगता है कि अभिनवगुप्त का ही पद्य है, किस स्रोत का है मैंने ठीक से मिलाया नहीं है, और भी मैं देखूँगा। नवजीवन रस्तोगी जी ने अच्छी इंडेक्स बनाई हुई है, उसमें एक बार और मैं देखता हूँ इसका अगर उन्होंने रेफरेंस दिया है। लेकिन यह जयरथ ने किसका पद्य है और यह उसमें वहां पर उद्धृत है। मिथ्या ज्ञानम तिमिरमसमान दृष्टिदोषान प्रसूते तत्सद्भावाद विमलमपि तद् भाति मालिन्य धाम यत्तु प्रेक्षम दृशि परिगतम तेमिरीं दोषमुद्रां दूरम रुन्धेत प्रभुत कथम तत्र मालिन्य शंका। मिथ्या ज्ञान जो तिमिर के समान दृष्टिदोष को उत्पन्न करता है, उसके कारण विमल भी मालिन्य धाम बन जाता है। इस तरह से तैमिरी दोष मुद्रा से ढक करके और व्यक्ति जो है कुछ का कुछ समझता है, लेकिन जो इसको निरस्त कर देता है उसको मालिन्य शंका कहाँ रह जाती है। तो तीन सौ इकतीसवीं ये अभिनवगुप्त की कारिका ही है, आगे पद्य है जिस पर मुझे शंका है कि अभिनवगुप्त का पद्य है। यह तीन सौ इकतीसवीं कारिका है और तीन सौ बत्तीसवीं कारिका या तीन सौ बत्तीसवां जो पद्य है तंत्रालोक में, उसकी व्याख्या करते हुए जयद्रथ कहते हैं। और तीन सौ बत्तीसवां पद्य भावव्रात जनस्य हृदयान्याक्रम्य, यही पद्य है। इदानीमस्य शास्त्रस्य परम गांभीर्यं मन्यमानो ग्रंथकृत एतदर्थ सतत्व सतत्वम अजानानैरपि अन्यैरन्यथा बोधेन यत्किंचित उत्तानमेव अन्यथा उच्यते तान प्रति अप्रस्तुत प्रशंसया उपहसितुमाह। अब इस शास्त्र का परम गांभीर्य समझते हुए तंत्रालोक जो शास्त्र है उसका ये प्रथम अन्य के उपसंहार पद्य कारिकाएं ये हैं तीन सौ इकतीस, तीन सौ बत्तीस और तीन सौ तैतीस, उसके बाद एक और है। और ग्रंथ का परम मुक्ति की जो दशा है उसका वर्णन कर रहे हैं और उस प्रसंग में यह कह रहे हैं। तो जो तीन सौ इकतीस है यह तंत्रालोक का ही है और इसमें जो उस मिथ्या ज्ञान को उसके तिमिर को हटा देते हैं उनको मालिन्य की शंका नहीं रहती, ऐसा स्वभाव में अवस्थिति उनकी हो जाती है, भाव में अवस्थिति उनकी हो जाती है, ऐसा जयरथ के अनुसार तीन सौ इकतीस में अभिनवगुप्त बता रहे हैं। अब तीन सौ बत्तीस में जो भावव्रात हठात जनस्य हृदयानी आक्रम्य उन्होंने पद्य बना दिया है, अभिनवगुप्त अभिनवगुप्त ने उसकी भूमिका बनाते हुए जयरथ कहते हैं कि यह शास्त्र जो परम गंभीर है, उसको न समझने वाले लोग किस प्रकार से इस शास्त्र को कुछ का कुछ समझते हैं, उनका उपहास अप्रस्तुत प्रशंसा के द्वारा ग्रंथकार यहाँ कर रहे हैं भावव्रात इस पद्य में। इस पद्य का एक अन्य आशय यह हो जाता है कि जो परम गंभीर परमहंस के उपदेश हैं, उनको जड़बुद्धि लोग उपहास कर सकते हैं, वे स्वयं जड़बुद्धि हैं। यह शास्त्र जो पूरा शैव शास्त्र है, यह परम गंभीर शास्त्र है और इसके मर्म को न समझ करके इसकी उपेक्षा लोग करते हैं। ऐसा एक अर्थ, एक व्याख्या इसकी हो जाती है। ध्वन्यालोक लोचन में उद्धृत करके अभिनवगुप्त ने विस्तार से व्याख्या की है, उसमें भी दो तीन स्तर व्याख्या के हैं ही, और जयरथ एक अपनी व्याख्या अलग यहाँ कर रहे हैं। तो यह जो पोस्ट मॉडर्न डिस्कोर्स में उत्तर आधुनिक विमर्श में कहा जाता है कि रीडर्स रिस्पांस जो जिसको सहृदय अपने चित्त में भावित करके कई अर्थ ततियाँ निकालता है, और वह रीडर्स रिस्पांस थ्योरी में आजकल बहुत उसकी दृष्टि से महत्वपूर्ण माना जाता है, जो सहृदय का विमर्श हमारे आचार्यों ने किया है। तो एक ही पद्य में अलग-अलग संदर्भों में, अलग-अलग प्रसंगों में, अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग अर्थ छटाएं प्रदान करने की शक्ति होती है। जैसे शिव अनेक रूपों में अपने आप को अनंत रूपों में प्रकट करते हैं, उसी में भी शिव समाये हुए हैं, इस काव्य में भी उसी तरह से। तो यह जयरथ अर्थ इसका आशय इसका स्पष्ट यह करते हैं कि इस ग्रंथ के शास्त्र के गांधीर्य को न समझने वाले जो लोग इसको अन्यथा अर्थ लगाते हैं, उपहास करते हैं, उनका उपहास इस पद्य के द्वारा किया गया है। फिर कहते हैं कि आत्मनो हृदयम तेन आत्मतथ्यम रूपम गोपयित्वा जनस्य सर्वस्यैव वादिनो हृदयानि आशयान बलात्कारेण आक्रम्य भावव्रात हठात जनस्य हृदयान्याक्रम्य। यह जो पहली पंक्ति में कहा है उसकी व्याख्या करते हुए करते हैं कि आत्मनो हृदयम प्रच्छाद्य ऐसा उसमें कहा है, तो आत्मनो हृदयम आत्मतथ्यम रूपम गोपयित्वा जनस्य सर्वस्यैव वादिनो हृदयानि आशयान बलात्कारेण आक्रम्य, सारे लोगों के हृदय को अपने काबू में करके यह तुम जो लीला करते हैं करते हो। तो उसमें एक पद्य और उद्धृत करते हैं। इस पद्य पर मुझे शंका है कि ये कहाँ का है, और एक बार और मैं मिलान इसका करूंगा, अभिनवगुप्त का प्रतीत होता है। द्या अद्या अस्मान होना चाहिए। अद्यास्मान असतः करिष्यति सतः किन्नु द्विधा वाप्ययम किम स्थास्नूनुत नश्वरानुत मिथो भिन्नान भिन्नानुत। इत्थं सद्वदनावलोकन परैर्भावैर्जगद्वर्तिभिः मन्ये मौन निरुध्यमान हृदयैर्दुःखेन तैः स्थीयते। यह भावव्रात जनस्य हृदय हृदयान्याक्रम्य ये जो पद्य है, इससे बहुत मिलता जुलता पद्य है। और उसमें जो जड़बुद्धि लोग हैं, उनका एक दूसरा लेवल बताया है, जो थोड़ा सा ऊपर का लेवल है। तो जड़बुद्धि लोग क्या जड़बुद्धि ही रह जाएँगे जो उपहास कर रहे हैं? ऐसा उस पद्य में कहा गया है तो ये तो जड़बुद्धि ही है। लेकिन ये लोग कभी कभी ये सोचते हैं कि ये जो भावव्रात है, ये हमको कैसे नचा रहे हैं? आज हमको, हम जो सत है, हमको असत कर देंगे क्या ये भावव्रात? क्या ये हमको दो प्रकार का द्विधा कर देंगे? क्या हमको ये स्थास्नु या स्थावर कर देंगे, नश्वर बना देंगे? जो हम अभिन्न है, हमको भिन्न कर देंगे, मिथो अभिन्नान, मिथो भिन्नान अभिन्नान होता है, जो हम परस्पर भिन्न है, उनको हम, उनको ये क्या है, अभिन्न कर देंगे। इत्थम सद्वदनावलोकन परेर भावेर जगतवर्ती भी मन्ये मौन निरुध्यमान हृदय दुखे न तय स्थित। इस प्रकार से जगतवर्ती भावों के द्वारा इन लोगों को, इन लोगों के भीतर ये जो विचार प्रकट किए जा रहे हैं, तो उन लोगों के द्वारा मौन निरुध्यमान हृदय दुखे न तय स्थित, मौन से निरुद्ध हृदय के द्वारा वे चुप होकर के रह गए हैं ये लोग। ऐसा एक उन लोगों के लिए कहा जा रहा है। यह भी थोड़ा कठिन पद्य है और अन्य आशय भी लिया जा सकता है, इस पर पुनर्विचार किया जा सकता है। यह यह भी लेकिन अप्रस्तुत प्रशंसा ही है। जो लोग भावों की विचित्र गति और स्वात्मक प्रच्छादन परक क्रीड़ा को कुछ कुछ समझ रहे हैं, उनका यह अप्रस-, अप्रस्तुत प्रशंसा में वर्णन है। यह टंकण की बहुत अशुद्धियां हैं। आगे जयरथ कहते हैं, इस पद्य को उद्धृत करते हैं कि जैसी स्थिति इस भावव्रात हठात हृदय से हठात जन से हृदयानी आक्रम में इस पद्य में है, ऐसी स्थिति यहाँ पर दूसरे पद्य में भी वर्णित है, जो अभिनवगुप्त ने ही कदाचित वर्णित की है। और इत्यादि स्थितियां विविधा भी भंगी भी नर्तयन यत् संक्रीड़ से, इस प्रकार की स्थिति में विविध भंगियों के द्वारा, तो एक ही भंगी नहीं होती है कि वो जड़ समझ करके उपहास करें उद्यान चंद्रिका आदि भावों का, जिनमें कि वास्तव में शिव रमे हुए हैं, बल्कि एक अन्य भंगी यह होती है कि वे समझते हैं कि ये हमको कैसे नचा रहे हैं। जैसे विरही कह रहा है चंद्रमा से कि तू कैसा मुझे जला रहा है, कैसे कैसे मुझे नचा रहा है, मलयानिल तू मुझे क्या क्या दुख दे रहा है। ऐसा एक दूसरी स्थिति यह आ जाती है जो कविता में भी वर्णन मिलता है। तो ये विविध भंगी का उदाहरण देने के लिए एक और पद्य उदाहरित कर दिया है जयरथ ने। तो इस प्रकार की स्थिति के द्वारा विविध भंगियों के द्वारा लोगों को जो नचा रहे हैं भावव्रात, नटवत अतात्विकेन रूपेण समुल्लससी, नटवत अतात्विक रूप में तुम समुल्लसित हो रहे हो, तात्विक रूप तुम्हारा यह नहीं है, तात्विक रूप में तो तुम परम चैतन्य रूप हो। तस सर्वोवादी असर्दयमपि आत्मानं सर्दयत्वे मन्यमानो अतएव दुष्शिक्षितो मिथ्याभिमानात् अकिंचिज्जः। इसलिए वह सारा जो वादी है, मनुष्य समाज है जो इस तरह से बक बक करता है या कहता है, वह स्वयं असहृदय है, लेकिन अपने आप को सहृदय मानता हुआ वह दुष्शिक्षित होते हुए मिथ्याभिमान पूर्वक अपने आप को यदा किंचित जो हम लिपयो मदांधा समभवम जैसा भर्तृहरि ने कहा है कि थोड़ा सा जो लोग समझते हैं वे अपने आप को बहुत ज्ञानी मान करके मदांध हो, हो जाते हैं, तो वह अकिंचिज्ञ हैं, थोड़ा जानने वाले हैं। त्वाम भावव्रातम जड़म अचेतनम आह, तुझ भावव्रात को वह जड़ लोग अचेतन कहते हैं। अतो अस्माभिः उत्प्रेक्ष्यते यत् अमुष्यवादिनो वस्तुतः चैतन्य स्वभावेन भवता यत् साम्यम तस्य संभावना। इसलिए हम हम यह कल्पना करते हैं कि इस प्रकार की इस इस तरह की बातें करने वाले इस वादी का वस्तुतः चैतन्य स्वभाव रूप आपके साथ जो साम्य है उसकी संभावना के कारण भाववत्व में जड़ात्मा इति यदुच्यते। इस जड़ात्मा को भावत्व से युक्त हम जो कह रहे हैं वह इसकी निंदा के स्थान पर स्तुति ही है, ऐसा यह आशय जयरथ इसमें स्पष्ट स्पष्ट करते हैं। अंत में वे कहते हैं भावानाम ही वस्तुतः चैतन्यमेव रूपम। जितने भी भाव पदार्थ, जितने भी पदार्थ संसार के हैं जिनको उद्दीपन आदि कहा गया है, उद्यान चंद्रिका आदि कहा गया है, या संसार जितना पूरा है जिसको कि वेदांत में माया कहा गया है, सांख्य में प्रकृति कहा गया है, वास्तव में वह चैतन्य रूप ही है। अचैतन्य मानत्वे ही तेषां न किंचित रूपम स्यात्। उसको यदि अचैतन्य मानेंगे तो कोई रूप वहां नहीं होगा। अतस्तदेव ये न जानते ते जड़ेभ्योपि जड़ाः। इस बात को जो नहीं समझते हैं वे जड़ों से भी अधिक जड़ हैं। इति कथम च तेषां चेतनात्मकैर्भावैः निंदा पर्यवसायी साम्यम स्यादिति भावः। उनका चेतनात्मक भावों के साथ निंदा पर्यवसायी साम्य कैसे होगा, यह ग्रंथकार कहना चाहते हैं। एवं परकृतेप्यस्य ग्रंथस्य यस्तत्त्वं न जानाति, इस ग्रंथ का जो तत्व नहीं जानता है, मां ज्ञासीत वह न जाने, प्रत्युत अन्यथा भी यत्किंचन वक्ति, प्रत्युत वह और कुछ भी कहता रहे, इति असौ एव जड़ो, तो वही जड़ होगा। पुनरस्य ग्रंथस्य न पुनरस्य ग्रंथस्य कश्चित् दोषः, इस ग्रंथ का कोई दोष नहीं है, ऐसा जयरथ यहाँ पर कह रहे हैं। और भी विचार इस पर किया जाना चाहिए और इतना ही कुल मिला करके फिलहाल अभिनवगुप्त के इस पद्य पर कह करके यहाँ अभिनवगुप्त की कविता कविता में दर्शन और शैव दर्शन इस श्रृंखला की इस दूसरी चर्चा को मैं समाप्त करता हूँ। सभी को धन्यवाद। नमस्कार।